हेलो दोस्तों, आज के मार्केट में आप सभी का स्वागत है। तो बात करते हैं आज के ट्रेड के बारे में और पूरा मैं डेटा के साथ एक्सप्लेन कर रहा हूँ। मैंने डेटा आपको निकाल लिया, डिटेल में आपको समझाता हूँ। पहला ट्रेड फिन nifty का जो हमने अपडेट किया था, यहाँ पर आप अपडेट देख सकते हो एंड डिटेल में पूरा बताऊंगा। होल्डिंग पोजीशन कैसे रीड किया था वो भी मैं आपको समझाने वाला हूँ। एंड uh, जैसे रहा फॉर एग्जांपल मैं आपको शुरुआत से बताता हूँ। देखो, पहले जो हमने प्लान किया था bank nifty, क्योंकि डेटा bank nifty पे क्लियर था आपका 25, 15, 20, 25 पे, यानी जब सैंतालीस या सात सौ पे आपका ट्रेड कर रहा था, लगभग 300 पॉइंट मार्केट दूर था अड़तालीस जैसा, तभी मैंने, और इस अड़तालीस हज़ार पे मैं बहुत दिनों से मैं आपको बता रहा हूँ, ये ऐसा लेवल है जहाँ से मार्केट टर्न हो सकती है और ब्रेक होते पर अच्छा खासा मोमेंटम होता है। और हमने पूरा प्लान था कि अड़तालीस हज़ार से मार्केट 500 तक आना चाहिए, सैंतालीस हज़ार पाँच सौ तक मार्केट आया भी और 100 पॉइंट और गया, 600 पॉइंट मार्केट गिरा, तो 500 आपको यहाँ से यहाँ से रिवर्सल होना था जो कि आया भी, राइट। अब समझने वाली बात यहाँ पर यह है कि इस चीज़ को आइडेंटिफाई करने के लिए बोलते हैं इसको होल्डिंग पोजीशन। अब यहाँ पर एक चीज़ हमने मेंशन भी किया है आपको फिन nifty के बारे में। फिन nifty हमने प्लान किया था, अब देखो इतना अच्छा खासा रिवर्सल हुआ था 21,300 पे होल्डिंग पोजीशन, यानी जो ऐड किया गया था होल्डिंग पोजीशन। अभी मैं आपको समझाता हूँ डिफरेंस एट द मनी को ब्रेक करने का क्या रीजन होता है कि अगर आपका होल्ड पोजीशन है तो एट द मनी की क्यों ब्रेक हो जाती है प्राइस। ओके, तो जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर नोटिस करना, स्ट्राइक प्राइस आप ध्यान रखना, स्ट्राइक प्राइस 21,350 को और 21,300 का आप ये दोनों स्ट्राइक प्राइस को ध्यान रखना। अब डेटा अगर मैं आपको समझाता हूँ, देखो होल्डिंग पोजीशन अगर आपका है 21,300 पे, तो सिंपल अपने को यही पता चल जाए कि ओले दो लाख चालीस हज़ार का वॉल्यूम है जो कि एक लाख सैंतीस हज़ार जो कि आपका पुट में वॉल्यूम, यानी तीनों चीज़ें सीधी सीधी ज़्यादा होती है। मैं आपको बहुत बार बता चुका हूँ इसके बारे में। Open interest, volume plus change open interest, ये हेडिंग होता है होल्डिंग पोजीशन काउंट, राइट। तो ये हो गया hold as a support level 300, तो ये होल्डिंग पोजीशन काउंट। अब एट द मनी पर अगर डेटा है, बायर्स का डेटा है, अगर एट द मनी पर अगर बायर्स का डेटा है तो क्या चेंज ओपन इंटरेस्ट, ठीक है। आप यहाँ पर देखोगे कॉल साइड 9000 है, 9150, लेकिन वही पुट साइड देखो 10000। तो जब अपने पास बायर का डेटा है तो अपने पास होल्डिंग पोजीशन मिल गया, क्योंकि मार्केट डाउन जाएगा तो ये बायर एक्टिव रहेगा हमेशा, तो मार्केट पुश कर देगा अप साइड। अब बचा अपना एट द मनी जिसको हम ब्रेक करने वाले थे। जब ब्रेक करने वाले जो हमारे साथ लोग हैं तो हम ब्रेक कर सकते हैं, पॉसिबिलिटी हमारे पास ज़्यादा है, राइट। तो उस हिसाब से अगर समझने को तो 10,000 का कॉन्ट्रैक्ट है जो कि 9,000 का आपका कॉल साइड में, तो पुट साइड ज़्यादा है, तो सबसे पहले मार्केट किस तरह रिएक्ट करेगी अप साइड के लिए, ठीक। अब इसी चीज़ को और स्ट्रॉन्ग बनाने के लिए कौन आ गया, ओपन इंटरेस्ट, यानी बड़े प्लेयर भी यहाँ पर है। तो यहाँ पर आप देखोगे 18,000 है, लेकिन यहाँ पर आप देखोगे 23,000 है, क्योंकि मार्केट यूं मतलब रेंज होके ब्रेक हो रही थी, इस वजह से ओपन इंटरेस्ट यहाँ पर ज़्यादा है। तो हमारे लिए और भी पॉसिबिलिटी हाई हो गई कि मार्केट को अपसाइड ब्रेकआउट होना चाहिए। तो सिंपल अगर करेक्शन के लिए मार्केट डाउन भी आता है तो ये तो अगर जैसे फॉर एग्जांपल मार्केट कैसे चला, ऐसे आया ऐसे आया, फिर इसके बाद ऐसे जा रहा है, ठीक है। तो ये है स्ट्राइक प्राइस। अब मार्केट क्या कर रही है, यहाँ से आ रही है डाउन, और ये आपका 300 स्ट्राइक प्राइस, यानी कि 300 सपोर्ट लेवल। अब ये सोचो जब होल्डिंग पोजीशन 300 पे है ही है तो हम वेट क्यों करें, मतलब वेट के ये जो करेक्शन वाला पार्ट है, अब कितना डिफरेंस है, 50 पॉइंट का डिफरेंस है, ठीक, 50 पॉइंट का डिफरेंस है। मान लेते हैं कि 50 पॉइंट का डिफरेंस है और आपका 50 पॉइंट के मूवमेंट पे यानी स्पोर्ट चार्ट पे मूवमेंट पे जो प्रीमियम बढ़ता है, मैं मान लेता हूँ कि 50 पॉइंट अगर मार्केट मूवमेंट करता है तो प्रीमियम 25 पॉइंट आपका बढ़ता है। सीधा सीधा कैलकुलेशन का बताता हूँ मैं, मतलब कि ये ऐसा नहीं है, बट मैं आपको एक समझाने के लिए एक ऐसा एग्जांपल बता रहा हूँ कि 50 पॉइंट मार्केट मूवमेंट करता है तो 25 पॉइंट मार्क का होगा आपका प्रीमियम इंक्रीज हुआ, ठीक। जब हमने यहाँ पर 20 और 25 पे जब डिसाइड किया तो मार्केट कितना 30 पॉइंट मार्केट गिर चुका है, तो बचा कितना 20 पॉइंट मार्केट बचा हुआ है। मार्केट इस स्ट्राइक प्राइस पोजीशन 20 पॉइंट बचा है। अब सिंपल सा लॉजिक है, जब होल्डिंग पोजीशन है तो आपने डायरेक्टली आप इसी जोन पे यानी 20 पॉइंट, तो 20 पॉइंट मार्केट गिरता है तो कितना प्रीमियम आपका लॉस कितना है 10 रुपए का, तो 10 रुपए का आप ऐसा लेकर डायरेक्ट एंट्री कर जाओ उस केस में, है ना। आपको जब पता ही है कि होल्डिंग पोजीशन है 10 रुपए का ऐसा लगाओ डायरेक्ट एंट्री मारो उसमें, उसमें सोचने वाली बात नहीं है, है ना। तो इस हिसाब से मैं जो ज़्यादातर मैं इसी तरह से करता हूँ कैलकुलेशन। डेल्टा देखो, आपका स्पोर्ट चार्ट देखो, कितना प्रीमियम डिफरेंस हो जाएगा, मार्केट 50 पॉइंट गिरता है तो कितना प्रीमियम बढ़ेगा, बस उतना आपका एसएल निकाल लो अगर मार्केट गिरता भी है, ठीक है। लेकिन आपको कॉन्फिडेंट है तो फिर जाके आप प्लान कर सकते हो। और देखो ये पॉइंट मैं आपको बता दूं दोस्तों, मैं आपको डेली बताने की कोशिश करता हूँ, उम्मीद करता हूँ कि कुछ लोग को समझ में आ रहा होगा, जिसको भी समझ, जो भी लोग समझने की कोशिश कर रहे हैं, मुझे डेफिनेटली विश्वास है कि वो लोग आगे ज़रूर जाएंगे, पक्का आगे जाएंगे। आज नहीं तो कल उनको सफल होना ही होना है, वो अपने पैरों पे खड़ा हो सकते हैं अगर ट्रेडिंग के बदौलत। ओके, खाली चार्ट देखकर ट्रेडिंग कर रहे हो तो पॉसिबिलिटी बहुत कम है my dear, बहुत कम पॉसिबिलिटी है, बहुत कम एक्यूरेसी है। खाली चार्ट देख के, बिना डेटा देखे, बिना उसके पीछे का रीजन जाने, चार्ट देख के ट्रेड करोगे फंसने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा हैं, फंसने की मीन्स लॉस आने के चांस है। मैं आपको रियल एग्जांपल, प्रैक्टिकल एग्जांपल दिखाता हूँ यहाँ पर। अब पहले मैं इसका डेटा कंप्लीट करता हूँ। देखो होल्डिंग पोजीशन मिल गया अपने। अब एट द मनी पर अगर आप नोटिस करोगे, जब होल्डिंग पोजीशन पे लोग बैठे हुए हैं तो अपने को एट द मनी ब्रेकआउट यानी 350 पे क्या चाहिए, ब्रेकआउट। तो उस केस में हमारे पास क्या है, बायर्स है, 10,000 का कॉन्ट्रैक्ट यहाँ पर है और 9,000 का आपके पास सेलर के पास, तो यानी मोस्टली हमारे 1,000 ज़्यादा है, ठीक है। अब इसी चीज़ को सपोर्ट करने के लिए आ गया हमारा ओपन इंटरेस्ट। आप देखो कॉल साइड में 18,000 है, लेकिन हमारे साइड में पुट साइड में 23,000 है, यानी मार्केट बुलिश जा रहा है तो हमारे फेवर में change open interest and open interest. तो इस केस में मार्केट सबसे पहले किस तरफ जाएगा, सबसे पहले हाई चांसेस है कि अब मार्केट बुलिश जाएगा फिर बेरिश जाएगा। तो जब बुलिश जाएगा तो आपका पैसा बन जाएगा, ठीक है। तो हाई चांसेस है क्योंकि यहाँ पर change open interest and open interest ज़्यादा है, राइट। अब देखो एक पॉइंट यहाँ पर समझो, वॉल्यूम कम क्यों होता है यहाँ पर, ठीक है, वॉल्यूम यहाँ पर क्यों कम होता है और होल्डिंग पोजीशन पे वॉल्यूम क्यों कहीं ज़्यादा है, क्योंकि ये ट्रेडिंग एरिया है, ट्रेड हो चुका है, इस वजह से वॉल्यूम जनरेट हुआ है, कॉन्ट्रैक्ट ज़्यादा जनरेट हुआ है। क्योंकि 21 आपका ये 350 को मार्केट ने ब्रेक नहीं किया, बायर्स ने ब्रेक नहीं किया।
जब कॉन्ट्रैक्ट कोई ओपन होता है तभी वॉल्यूम काउंट होता है, ऐसा नहीं कि मार्केट गया ही नहीं वॉल्यूम पहले ही काउंट हो जाए बढ़ जाए, ऐसा तो नहीं पॉसिबल है ना। तो उस चीज़ को आपको समझना है, वॉल्यूम कम ही मिलेगा, चेंज ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा मिलता है तो, ठीक है। तो इस चीज़ को आपको ध्यान रखना, चेंज ओपन इंटरेस्ट बेस पर मार्केट मूवमेंट कर रही है तो वॉल्यूम आपको कम मिलता है, राइट। यही चीज़ें मैं बहुत बार बता चुका हूँ अपनी वीडियो में, उम्मीद करते हैं आपको समझ में आ रहा होगा, ठीक है। तो सिंपल सा यही लॉजिक था, सपोर्ट लेवल पे होल्डिंग पोजीशन था और एट the money हमारा क्या बायर्स का सपोर्ट था, यानी बड़े प्लेयर एंड छोटे प्लेयर। बड़े प्लेयर में इसकी ओपन इंटरेस्ट, छोटा और बड़ा सब मतलब चेंज ओपन इंटरेस्ट, ये मेरा डेफिनेशन है, बाकी अपने हिसाब से भी आप समझ सकते हो जिस भी तरीके से आपको समझ में आता है, ओके। एंड देखो जैसा मैंने बताया कि खाली चार्ट देख के अगर ट्रेड करते हो तो रिस्क ज़्यादा होता है, इसका मैं जीता ज़्यादा इस एग्जांपल मैं आज का ही दिखाता हूँ bank nifty का, और प्लस मैं डेटा भी एक्सप्लेन करूँगा। मैं कोई भी पर्सन या मैं, मैं या कोई भी पर्सन अगर कोई अगर नॉर्मली अगर कोई ट्रेड कर रहा है, उसका थॉट प्रोसेस क्या चल रहा है कि मार्केट अच्छा खासा करेक्शन हुआ है and higher and higher low condition market break होती जा रही है, राइट। तो ये जो करेक्शन आप देख रहे हो, यहाँ वाला आज वाला करेक्शन देख रहे हो, क्लियर कट ब्रेकआउट है, यानी प्रीवियस डे का हाई ब्रेकआउट है और विथ रेंज ब्रेकआउट है। ऐसा भी नहीं कि डायरेक्ट ब्रेकआउट है तो यहाँ पर और क्या यहाँ पर थॉट प्रोसेस होगा, चार्ट पैटर्न देख के जो लोग ट्रेड करते हैं, अच्छा खासा यहाँ पर मार्केट क्या मूवमेंट किया एंड रेंज ब्रेकआउट है एंड प्रीवियस डे का हाई ब्रेकआउट हो रहा है। और इतनी बड़ी स्ट्रॉन्ग कैंडल देख के कोई भी समझ जाए कि बायर्स यहाँ पर एक्टिवली यहाँ पर क्या है कि एक्टिव है, ओके, स्ट्रॉन्ग कैंडल का ब्रेकआउट है, ठीक है। चलो इस पे नहीं एक्टिव होता है तो दूसरा कंडीशन यहाँ पर वो लोग सोचते हैं कि यहाँ पर चलो ये रिट्रेसमेंट कैंडल है तो मे बी हम यहाँ पर भी इंटर कर सकते हैं। पॉसिबिलिटी यहाँ है कि मोस्ट ऑफ the time लोग यहाँ पर एंट्री करते हैं क्योंकि रिट्रेसमेंट का सभी लोग वेट करते हैं, ओके। मैं भी वेट करता हूँ, लेकिन मैं डेटा देखने के बाद वेट करता हूँ, ओके। तो यहाँ पर क्या हो गया, फंसने के चांसेस आपके ज़्यादा है। लेकिन अगर आपको पहले ही पता है कि ये होल्डिंग पोजीशन है सेलर्स का तो आप नहीं इंटर करोगे। और डायरेक्टली मैंने यही चीज़ बोला कि ये अवॉइड करो, ये अनकन्फर्मेशन ट्रेड एरिया है, ओके। इस तरह के ब्रेकआउट अगर बिना वॉल्यूम के साथ अगर ब्रेक हो, ये अनकन्फर्मेशन में काउंट होता है। बाकायदा मैंने एक्सप्लेन भी किया, मैं आपको दिखा दे रहा हूँ, ये आप देखो बायर अनकन्फर्मेशन अवॉइड, इसी वजह से ये वही कैंडल मैं आपको समझाने की कोशिश कर, ओके। तो वही चीज़ें हैं दोस्तों, बिना डेटा देखे अगर ट्रेड करते हो तो उस हिसाब से कंफर्मेशन आपका क्या होगा, विन के चांसेस कम रहते हैं, ठीक है। अब मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ कि मार्केट क्या हुआ, क्यों यहाँ से रिवर्स हुआ, राइट। अब देखो उसमें तो हम लोग ट्रेड के लिए बाद में एंट्री बनाए थे, लास्ट में हमने यहाँ पर रिवर्सल पे एंट्री मारा था एक यहाँ पर, जो कि अच्छा खासा सौ पॉइंट का मूवमेंट हुआ था, ओके। तो इसमें हम लोग का अच्छा खासा प्रॉफिट हो गया था, इसलिए ट्रेड को मैंने नहीं अपडेट किया क्योंकि यहाँ पर किसी ने किसी ने ट्रेड जरूर किया होगा, कहीं पर भी किया होगा, अच्छा खासा मोमेंटम हुआ, क्योंकि टारगेट एरिया भी हमारा क्या है, यहाँ पर सिर्फ वो सेलर्स का पोजीशन था, राइट। अब इसके पीछे का यहाँ पर देखो डाउन आने का जो रीजन था, अगर आप समझो ग्यारह बजे का ये डेटा है एंड bank nifty का अड़तालीस हज़ार का देखो होल्डिंग पोजीशन आप समझो, देखो हाईएस्ट होल्डिंग पोजीशन का वॉल्यूम कहाँ पर है, पूरे अगर कॉल साइड में अगर वॉल्यूम अगर देख रहे हो तो सबसे हाईएस्ट वॉल्यूम इक्कीस लाख का है, राइट, ठीक है। एंड वहीं अगर ओपन इंटरेस्ट रीड कर रहे हो तो होल्डिंग पोजीशन कहाँ है, दो लाख का सबसे ज़्यादा यहाँ पर क्या आपका ओपन इंटरेस्ट है। ऐसी कोई स्ट्राइक प्राइस नहीं है जहां पर आपका सबसे ज़्यादा आपका वॉल्यूम हो या आपका ओपन इंटरेस्ट हो, राइट। यानी इसका मतलब बड़े प्लेयर का जो पोजीशन है वो क्या ये होल्डिंग, ठीक है। इस केस में क्या होगा, ये पोजीशन होल्ड में आपका काउंट होगा, ना कि ये करंट पोजीशन में। करंट पोजीशन नहीं काउंट होता, ये होल्डिंग पोजीशन काउंट होता है, ठीक है। उसके बाद क्या है, चेंज ओपन इंटरेस्ट। तो चेंज ओपन इंटरेस्ट अगर कंपेयर करें, यानी आपके पुट साइड से वॉल्यूम ज़्यादा हो गया कॉल साइड में एंड ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा हो गया, तो अपने को क्या चाहिए, चेंज ओपन, जो कि इंट्राडे में जो लोग ट्रेड कर रहे हैं वो सेल कर रहे हैं कि नहीं, शिफ्टिंग होना चाहिए ना। तो अगर आप देखोगे तो यहाँ पर शिफ्टिंग अभी नहीं हुआ, राइट। तो यहाँ पर अगर आप नोटिस करोगे, यहाँ पर क्या चेंज ओपन इंटरेस्ट जो आप देख रहे हो, यहाँ पर चेंज ओपन इंटरेस्ट आपका फिफ्टी थ्री थाउजेंड है, यहाँ पर देखो तिरपन है, यहाँ पर आपका उनतालीस हज़ार, यानी इंटरडे में तो आसपास कॉन्ट्रैक्ट है, लेकिन क्या है कि आपका यहाँ पर स्ट्रोंगली कोई इंटर ही नहीं हो रहा। इसी वजह से ये जो कैंडल ब्रेकआउट हुआ था, अब मैं यहाँ पर रीजन समझाता हूँ, ये जो वही कैंडल ब्रेकआउट हुआ है क्योंकि यहाँ पर इंट्राडे में लोग कोई यहाँ पर पोजीशन नहीं बनाया था उस केस में, ठीक है। थोड़ी देर बाद यहाँ पर पोजीशन बनाया गया इंट्राडे में, तब तीनों चीज़ें क्या हुआ, ज़्यादा हुई हैं। यानी जैसे हमने बताया था कि होल्डिंग पोजीशन के लिए आपको क्या चाहिए, रिवर्सल के लिए आपका open interest volume then change open interest, ठीक है। तब जाके ये तीनों चीज़ें क्या हुई, इक्वल होती हैं, यानी ज़्यादा होती है कॉल साइड में, उसके बाद मार्केट गिरना स्टार्ट होता है। तो चेंज ओपन इंटरेस्ट कम होने की वजह, सॉरी चेंज, आप हाँ चेंज ओपन इंटरेस्ट कम होने की वजह से, जिसके वजह से ये मार्केट ब्रेक हुआ था, क्योंकि ये क्या है कि buyer side change open interest ज़्यादा था, तो ये हो गया, जब ये हो, ये काउंट होगा फेक ब्रेकआउट में, सिंपल, ठीक है, क्योंकि इसमें लो वॉल्यूम के साथ ट्रेड हो रहा है ना, लो वॉल्यूम के साथ ट्रेड हो रहा है। ये जो ट्रेड हुआ ये लो वॉल्यूम के साथ ट्रेड हुआ, ये हाई वॉल्यूम के साथ ट्रेड नहीं हुआ। आप देख सकते हो यहाँ पर अड़तालीस हज़ार को अगर मार्केट ब्रेक कर रहा है, यहाँ पर तेरह लाख का है, यहाँ पर इक्कीस लाख का वॉल्यूम है, तो अगर ये चेंज ओपन इंटरेस्ट ब्रेक कर रहा है मार्केट को, तो ये लो वॉल्यूम के साथ ब्रेक कर रहा है। अगर आपको ब्रेक करना है, स्ट्रॉन्गली ब्रेक करना है, क्योंकि मार्केट अगर रेंज है तो हाई वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट ब्रेकआउट होने चाहिए। ऐसा नहीं है कि मार्केट अगर आपका रेंज है आप लो वॉल्यूम के साथ ब्रेक कर रहे हो उस रेंज को, तो फिर इसमें पावर नहीं होती है, राइट। तो ये पॉइंट आपको हमेशा ध्यान रखना है, जब भी रेंज ब्रेकआउट हो हाई वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट होना चाहिए, लो वॉल्यूम के साथ नहीं होना चाहिए। लो वॉल्यूम हमेशा क्या होगा, आपका फेक ब्रेकआउट में काउंट होगा। और सेकंड सिचुएशन हमेशा ध्यान रखना, जब लो वॉल्यूम के साथ ब्रेकआउट हो रहा, आपका होल्डिंग पोजीशन रेजिस्टेंस लेवल पे तभी हो रहा, होना चाहिए, तभी वो काम करेगा प्रॉपर डाउन साइड के लिए, अदरवाइज मार्केट रेंज होने के हाई चांसेस होते हैं। ओके, तो ये पॉइंट आप ध्यान रखना। अब बात करते हैं कि हम लोग कैसे प्लान कर सकते हैं मंडे को। ओके, तो आप समझते हैं कि मंडे को हम लोग कैसे प्लान कर सकते हैं और क्या हमारे लिए एंड एरिया जो होना चाहिए वो कौन-कौन से इंपॉर्टेंट लेवल्स होने चाहिए। तो सबसे पहले nifty को ओपन करते हैं और उसके बाद हम लोग देखते हैं डेटा शिफ्टिंग। आप लोग दोस्तों ज़रूर देखा करो, ठीक है। जब मार्केट ओपन होता है तब आप ट्रैक करा करो कि कहाँ ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा है, वॉल्यूम कहाँ पर ज़्यादा है, वो बहुत हेल्प करता है आपको। सेकंड डे के लिए आपको हेल्प करेगा। क्लोज होने, जैसे मार्केट क्लोज हो गया आप देख लो, उसके बाद मार्केट ओपन हो रहा है, फिर आप देखो कि कहाँ पर शिफ्ट हो रहा है, वो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करता है। ओके, तो जैसे फॉर एग्जांपल हम बात करते हैं, अब देखो लेवल के लिए जो इंपॉर्टेंट एरिया बनता है मार्केट में, आपका इक्कीस हज़ार दो सौ चालीस एरिया है जो कि आज करंट डे का आपका ये रिवर्सल एरिया हो गया, राइट। क्योंकि ये एरिया हमारा क्या ओपनिंग का भी है एंड रिवर्सल का एरिया। तो इस पर क्या होता है कि जब भी सेम टाइम पे मार्केट क्या हुआ एग्जैक्टली रिवर्स होती है, वहाँ पर दो ही सिचुएशन होती है, क्योंकि ओपन इंटरेस्ट तो ज़्यादा रहता ही ज़्यादा रहता है, ठीक है, लेकिन चेंज ओपन इंटरेस्ट भी यहाँ पर ऐड होता है। तो चेंज ओपन मतलब कॉन्ट्रैक्ट ओपन होता है, ना कि वो क्लोज में काउंट होता है। इसी वजह से ये चीज़ें क्या होती है वापस रिवर्स होती हैं सेम एरिया से, और वॉल्यूम के साथ रिवर्सल होता है। अगर वॉल्यूम यहाँ इसका मतलब है कि डेटा ये होल्डिंग एरिया काउंट में होता है, अगर यहाँ पर ऐसे कुछ सिचुएशन बनती है दोबारा आके रिवर्स होता है तो ये होल्डिंग एरिया में काउंट होता है। तो ये एरिया हमारे लिए क्या सबसे इंपॉर्टेंट होगा इक्कीस हज़ार दो सौ चालीस। यहीं पर डिसाइड होगा कि मार्केट अगर रेंज होता है, ठीक है, रेंज होता है तो क्या देखना है आपको, सिंपल देखना है कि put side change open interest ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि अगर ब्रेकआउट चाहिए डाउन साइड के लिए चेंज ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा होना चाहिए और मार्केट की ओपनिंग इसी के आसपास होनी चाहिए, ठीक है। जो पाँच मिनट की कैंडल होनी चाहिए जरूर इसके आसपास टच होनी चाहिए और रेंज होनी चाहिए। मार्केट रेंज होगा एंड पुट साइड में चेंज ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा होगा, बाकी ओपन इंटरेस्ट जो, जो होना चाहिए वो ध्यान देना आप देख लो, ओपन इंटरेस्ट एंड वॉल्यूम आपको कॉल साइड में ज़्यादा होना चाहिए, क्योंकि ब्रेक करने के लिए बड़े प्लेयर चाहिए विथ वॉल्यूम, तब जाके मार्केट ट्रैप करेगा, इंटरडे वालों को ट्रैप करेगा, उसके बाद मार्केट गिरना स्टार्ट होगी। तो टारगेट हमारा वही वो 150 होगा यानी इक्कीस हज़ार का ही टारगेट होगा, राइट। तो ये पॉइंट ध्यान रखना अपने को डाउन साइड के लिए। अप साइड के लिए देखो अपने को ध्यान रखना अपने को इक्कीस हज़ार चार सौ अस्सी के आसपास मार्केट जब ब्रेक करता है तब प्लान कर सकते हैं। मैं आपको डेटा दिखा देता हूँ जिससे आपको क्लियरिटी मिल जाएगा। जो हाईएस्ट है इक्कीस हज़ार पाँच सौ आपका लेवल है, मैं आपको बता रहा हूँ चार सौ अस्सी, ठीक, चार सौ अस्सी मैं आपको बता रहा हूँ, चार सौ अस्सी। अब पाँच सौ का स्ट्राइक प्राइस है, अब ये बीस पॉइंट का सिर्फ डिफरेंस है। अब समझो यहाँ पर दोस्तों, अगर ये डेटा क्या है, अगर डेटा ये शिफ्टिंग होता है अप साइड या डाउन साइड, उस हिसाब से आपको प्लान करना है। मार्केट की ओपन ही डिसाइड करेगा प्लस ये डेटा डिसाइड करेगा कि यहाँ वाला जो ओपन इंटरेस्ट है सबसे ज़्यादा ये कहाँ पर मतलब कॉन्ट्रैक्ट को ओपन कर रहा है, नियरली एट द मनी के पास कहाँ पर ये शिफ्ट हो रहा है। अभी के हिसाब से यहाँ पर है पाँच सौ पे, लेकिन मार्केट ओपन होने के बाद ये लोग कहाँ चले जाते हैं, है ना, ठीक है। जो एडजस्टमेंट होता है वो लोग क्या कर रहे हैं क्या नहीं कर रहे हैं, फिर उस हिसाब से अपने अगर ये आपको क्या है एज अ सपोर्ट लेवल पर अगर ये शिफ्ट हो रहा है तब हाई चांसेस है कि मार्केट रुकेगा, तब रुक जाएगा, तब वो पाँच सौ को ब्रेक नहीं करेगा। तो अपने को डेटा क्या ध्यान रखना है, वही फिर से आ गया, ओपन इंटरेस्ट चाहिए एंड वॉल्यूम चाहिए एंड चेंज ओपन इंटरेस्ट चाहिए, क्योंकि होल्ड करने के लिए तीनों तीनों लोग होना जरूरी है। लेकिन अगर ब्रेक करना है तो बस सिंपल एक ही पॉइंट ध्यान रखना है कि अपना चेंज ओपन इंटरेस्ट क्या है कि मार्केट का ओपनिंग, क्योंकि यहाँ पर लगभग दो सौ पॉइंट, यहाँ पर लगभग मार्केट दो सौ तीन सौ पॉइंट दूर है, तो ये पॉइंट ध्यान रखना है कि अपने को चेंज ओपन इंटरेस्ट, जो चेंज ओपन इंटरेस्ट होना चाहिए वो आपका लो वॉल्यूम के साथ ट्रेड होना चाहिए।
यानी पुट साइड में आपका चेंज ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा तो वॉल्यूम कम होना चाहिए, ठीक है। और ओपन इंटरेस्ट और आपका क्या होना चाहिए, O I and plus volume आपका कॉल साइड में ज़्यादा होना, जिससे क्या होगा कि अगर ये चीज़ें क्या अगर रिवर्सल होनी चाहिए या अगर ब्रेकआउट, अगर रिवर्सल होना होगा तो मार्केट क्या होगी, होल्ड होगी रेंज होने के लिए, ठीक। तो तीनों चीज़ें ज़्यादा होगी तो मार्केट रिवर्स हो जाएगा, लेकिन अगर ब्रेक करना है तो मार्केट में क्या होगा, सबसे हाईएस्ट चेंज ओपन इंटरेस्ट होगा, क्योंकि 300 पॉइंट मार्केट दूर है तो मार्केट 300 पॉइंट में ऐसे ऐसे कुछ ना कुछ higher high higher low condition बनती जाएगी, और इसकी वजह से ये जो होगा, ये जो करेक्शन होगा, इसी करेक्शन मार्केट थोड़ा बहुत ड्रॉप होगा, लेकिन एंड में मार्केट क्या होगी, ब्रेक कर जाएगी, ठीक है। तो इसी वजह से चेंज ओपन इंटरेस्ट पुट में ज़्यादा होना ज़रूरी है, तो ये पॉइंट अपने को ध्यान रखना है, राइट। ओके, एंड बात करते हैं थोड़ा bank nifty के बारे में, एंड bank nifty में कैसे अपने को क्या पॉइंट रखना है। एंड ये अपना bank nifty का चार्ट, एंड जैसे कि फॉर एग्जांपल bank nifty, अब देखो bank nifty में भी दो तीन सिचुएशन आपको ध्यान रखना है। जो सबसे इंपॉर्टेंट माना जाता है एरिया जो कल यहाँ पर बाउंस हुआ प्राइस, ये एरिया हमारे लिए इंपॉर्टेंट है, यानी सैंतालीस हज़ार चार सौ, लेकिन सैंतालीस हज़ार चार सौ उतना इंपॉर्टेंट है ही है, लेकिन इसके नीचे वाला जो हॉरिजॉन्टल लाइन है तीन सौ, तीन सौ हमारे लिए इंपॉर्टेंट है। मैं आपको दिखाता हूँ ऐसा क्यों मैं बोल रहा हूँ। सैंतालीस हज़ार आपका ये आपका चार सौ एंड तीन सौ क्यों इंपॉर्टेंट है, क्योंकि सपोर्ट रेजिस्टेंस हमेशा क्या है कि एग्जैक्ट नहीं, ऊपर नीचे होगा तब जाके मार्केट का रुकना स्टार्ट होती है, ठीक है। तो 300 की जो मैं बात कर रहा था ये रहा 300, राइट। और 300 अपना क्या है, अपना ये एज अ रेजिस्टेंस, अच्छा सॉरी सपोर्ट लेवल है 300 एंड 400। अगर आप एक चीज़ यहाँ पर नोटिस करोगे, इंट्राडे में कोई ट्रेड ही नहीं किया है, सबके सब एग्जिट करे बैठे हैं, ठीक। डेटा जो है सिमिलर है, जो कॉन्ट्रैक्ट है ओपन इंटरेस्ट का वो सिमिलर है। सपोर्ट लेवल कहाँ पर है, वो आपका है आपका सैंतालीस हज़ार पे आपका सपोर्ट लेवल है। तो मार्केट डायरेक्टली अगर इनको ब्रेक करता है, सिंपल मार्केट ब्रेक किया, रिटेस्ट करे एंड then down, simple. बस यही पुल बैक पे ट्रेड होने के हाई चांसेस है कि मार्केट अगर डाउन जाता है तो हम लोग पुल बैक पे ट्रेड के लिए प्लान कर सकते हैं। ये पॉइंट अपने को ध्यान रखना है आपका 300 वाले लेवल पर, है ना। 700 वाला इंपॉर्टेंट नहीं है, सॉरी 400 वाला इंपॉर्टेंट नहीं, 300 वाला इंपॉर्टेंट है, क्योंकि हमारा इसके नीचे क्या ये सिमिलर डेटा है, आप देखोगे ये दोनों, ठीक है। तो सिमिलर कॉन्ट्रैक्ट में क्या होगा, ये सपोर्ट लेवल काउंट करना, तो यानी 300 काउंट करेगा, ना कि ये 400 काउंट किया जाएगा, ठीक। वहीं अपने को अगर अप साइड के लिए ब्रेकआउट चाहिए तो एक यहाँ पर एक सिंपल से आपको एक पॉइंट रखना अप साइड के लिए ब्रेकआउट के लिए। अब देखो 700 जो लेबल्स एरिया, अड़तालीस हज़ार तो ऑलरेडी यहाँ पर होल्डिंग एरिया, जो कि आज इसने सेल किया गया है, प्लस बड़े प्लेयर ने यहाँ पर कॉन्ट्रैक्ट को होल्ड किया जिसकी वजह से मार्केट गिरा। लेकिन अगर बड़े प्लेयर ने हाईवी वॉल्यूम के साथ सेल करना होता तो अच्छा खासा इंट्राडे में कोई ना कोई जरूर इंटर होता, लेकिन इंट्राडे में ये लोग ट्रेड नहीं गए। जो बीटीएसटी वाले थे वो ओपन इंटरेस्ट वाले, वही लोग सबसे ज़्यादा अटैक किए वॉल्यूम के साथ। चेंज ओपन इंटरेस्ट का उतना बड़ा रोल यहाँ पर नहीं था, अगर उतना बड़ा रोल प्ले करता चेंज ओपन, जैसे ये मार्केट गिरा ऐसे ही गिरता डायरेक्टली, है ना। तो चेंज ओपन इंटरेस्ट का रोल उतना ज़्यादा प्ले नहीं हुआ है, तो इसका मतलब कोई इंटरेस्ट नहीं ले रहा है यहाँ पर ट्रेड करने के लिए, यानी ये लेवल किसी भी टाइम ब्रेक हो सकता है अब, अब किसी भी टाइम ब्रेक हो सकता है ये लेवल, राइट, क्योंकि प्रीवियस जब ये गिरा था तो लोग इंटरेस्ट लिए थे, लेकिन आज ये इंटरेस्ट नहीं ले, इसका मतलब वीकनेस एरिया में आ गया यहाँ पर। तो ये एनी टाइम मार्केट ब्रेक हो, ब्रेक हो सकता है। बस अपने को पुट में ध्यान देना है, अगर मार्केट कुछ स्ट्रॉन्गली चल रहा है तो बस चेंज ओपन इंटरेस्ट ज़्यादा होना चाहिए, ठीक है। और अगर मार्केट के आके यहाँ पर रेंज हो रहा है तब अपने को चाहिए ओपन इंटरेस्ट, सॉरी अपने को चाहिए ओपन इंटरेस्ट एंड चाहिए प्लस आपका चेंज ओपन इंटरेस्ट, ये दोनों चीज़ें क्या होनी चाहिए, ज़्यादा होना चाहिए। फिर उसके बाद आप लोग ट्रेड के लिए प्लान कर सकते हो। यहाँ पर change open interest and open interest ज़्यादा होना चाहिए और वॉल्यूम कॉल साइड में ज़्यादा होना चाहिए, वॉल्यूम की जरूरत नहीं है फिर, ओके। मार्केट डायरेक्टली ब्रेक कर देगा अगर अगर यहाँ पर रेंज हुआ, एज रेजिस्टेंस लेवल फेस कर रहा है डायरेक्टली, अब open interest change open तो मार्केट ब्रेक हो जाएगा, क्योंकि वॉल्यूम जो काउंट होगा उस केस में रेंज होगी तो वॉल्यूम काउंट हो जाएगा आपका कॉल साइड में, ना कि पुट साइड में, ठीक है। तो यही सिंपल सा लॉजिक था nifty एंड bank nifty के लिए। एंड मंडे को इसी तरह से ट्रेड करना है। बाकी Telegram तो मैं एक्टिव रहूँगा ही, बाकी मैं यहाँ पर सब कुछ आपको अपडेट करता रहूँगा, ओके, ठीक है। तो हर एक पॉइंट को ध्यान रखना दोस्तों। लास्ट में ये कहूँगा कि डेटा समझने की कोशिश कीजिए, इससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगा ट्रेड करने में। तो thank you so much friend, video देखने के लिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय।